सो गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप सभी। यहाँ पे BTC जो है छत्तीस हज़ार डॉलर तक जा चुका है और ये बहुत ही बड़ी छलांग मारी है। और इसका रीज़न क्या है, यहाँ पे FTX की न्यूज़ आई है। तो FTX की न्यूज़ के बारे में मैं आपको थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, इसीलिए मैं मॉर्निंग में जल्दी से आपके लिए आया हूँ। साथ में हमें मार्केट कैप बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आई है BTC की, और जो ग्रे सेल का मसला चल रहा था उसमें भी कुछ ना कुछ बातचीत चल रही है और हफ्ते के अंदर बोला गया कि उसको सॉल्व किया जाए। तो उस बारे में भी बात करते हैं कि क्या मसला है, क्या सॉल्व होने वाला है। तो फिलहाल BTC की जो मार्केट कैप है भाई वो बहुत ही बढ़िया तरीके से जा चुकी है, 1.42 ट्रिलियन के पास पहुंच गई है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। BTC इस टाइम देखोगे तो छत्तीस हज़ार डॉलर के ऊपर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, छत्तीस हज़ार पाँच सौ के पास चल रहा है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और रात को क्या न्यूज़ निकल के आई, देखो रात को इंपॉर्टेंट न्यूज़ क्या निकल के आई कि जो SEC है वो दोबारा से रीलॉन्च कर रहा है FTX exchange को, मतलब वो एक नई लीडरशिप में FTX exchange देना चाहता है। इसका मतलब ये नज़र आता है कि जो गैरी गेंसलर है वो यहाँ पे इंटरेस्टेड था स्टार्टिंग से ही, तभी वो बाइनेंस के पीछे पड़ा हुआ था। तो इससे लोग पॉजिटिव हो गए हैं काफ़ी ज़्यादा मार्केट में, काफ़ी ज़्यादा आप देखोगे तो बाइंग चल रही है। बट उस फोमो के अंदर भी नहीं आना, वो भी मैं आपको बताऊंगा क्यों नहीं आना, अभी आखिरी में बताऊंगा। उससे पहले मैं बोलूँगा यार कि 500 लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो। अभी मार्केट कैप पे आते हैं। अभी अगर आप देखोगे तो सारा कुछ एकदम पॉजिटिव चल रहा है, ठीक है। हर एक Alt कॉइन में अच्छी खासी छलांग आई है, Pepe से लेके हर एक कॉइन जो है यहाँ पे धूम मचा रहा है पूरी मार्केट के अंदर। जब ये न्यूज़ आई रात को, और इवन की अच्छा खासा पंप हुआ, जबकि तीन घंटे पहले न्यूज़ आई है ये FTX की, तब करके और ज़्यादा पंप हुआ है। क्योंकि अगर आप डेली चार्ट में देखोगे तो BTC यहीं पे चल रहा है अभी, इसने ब्रेकआउट नहीं किया। तो ये सुबह की न्यूज़ है। और रात की न्यूज़ क्या थी मैं आपको बताता हूँ। रात को न्यूज़ आई थी, यहाँ पे ये न्यूज़ आई थी निकल के कि भी जो ग्रे स्केल है वो ये मांग कर रहा है कि भाई आप आओ, हमसे बात करो और जो हमारा ETF है उसको अप्रूव करो। तो ग्रे स्केल के साथ जो है बातचीत के लिए तैयार हो गया, विच इज़ वेरी गुड. अब ये दस दिन बातचीत चलने वाली है, उससे अब होगा क्या कि यहाँ पे मार्केट में जब वो बात करेंगे आपस में तो बहुत अच्छी अच्छी न्यूज़ भी निकल के आ सकती है, खराब भी न्यूज़ निकल के आ सकती है। उस चीज़ पे भी हमें ध्यान रखना है। तो ये कुछ न्यूज़ हैं जिनकी वजह से मार्केट जो है अच्छा खासा पंप हुआ। अब मैं आपको बता देता हूँ कि BTC को क्या आपको यहाँ पे बाय कर लेने चाहिए, क्या Alt कॉइन्स आपको सारे बाय कर लेने चाहिए। मैं नहीं मेरे भाई, अब मैं क्यों बोल रहा हूँ इस बात पे, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी बिल्कुल टॉप पे है, बिल्कुल हॉट चल रही है मार्केट, और इतनी हॉट मार्केट में अगर आप एंट्री लेते हो तो आप बहुत बड़ा लॉस कर सकते हो। अभी अगर आप देखोगे तो फोर आवर में ब्रेकआउट आया BTC का, बट डेली चार्ट में भी ब्रेकआउट नहीं किया BTC ने, ना ही वीकली चार्ट में ये ब्रेकआउट आया। तो वेट करो, अगर ये ब्रेकआउट जैसे कंफर्म होता है, जैसे ये ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है, और अगर ये ब्रेक कर जाता है, BTC टिक जाता है एक दो दिन, तब आप वहां पे बाइंग कर सकते हो अपनी, तो मेरे हिसाब से मार्केट पॉजिटिव ज़रूर है, बट इसमें आपको बहना नहीं है। और Alt कॉइन अभी और पंप हो सकते हैं अगर BTC टिक जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ, देखो Alt कॉइन की जो डोमिनेंस है ना वो लगातार शूट कर रही है, ऊपर बढ़ रही है ये। तो इसका मतलब ये है कि अभी Alt कॉइन्स जो हैं पूरे तरीके से पंप नहीं करेंगे। जब ये Alt कॉइन जब ये डोमिनेंस दोबारा अपना टॉप बनाएगी या कहीं ना कहीं टॉप बनाएगी, दोबारा नीचे आना शुरू हो जाएगी, जब BTC ठंडा हो जाएगा तब यहाँ पे Alt कॉइन्स पागलों की तरह भागने लग जाएंगे। अगर आप सोलाना को देखोगे तो सोलाना भी जस्ट ब्रेक कर रहा है अपना लेवल, आपको दिखा देता हूँ। और जब मैं अभी वीडियो बनाने लगा ही था तब ये ब्रेकआउट पे था और इसने ब्रेक कर दिया अब ऑलमोस्ट। तो सोलाना का टारगेट 46 तक जा सकता है। तो इस तरीके से चार्ट्स में भी अगर आप देखोगे तो बढ़िया दिख रहा है मार्केट, और आप न्यूज़ में देखोगे तो भी बढ़िया दिख रहा है। हर तरफ से पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही है, चाहे वो ETF की हो हमें न्यूज़ देखने को मिले, चाहे वो एसईसी से हो हमें। तो मसला बढ़िया चल रहा है, बट सब कुछ बढ़िया के चक्कर में आप कहीं फोमो करके अपना सारा कैपिटल मत डाल देना। मैं आपको ये बोलूँगा अगर एंट्री रह गई है तो वेट करो, नीचे आने दो, कूल डाउन होने दो। जब मार्केट इकतीस पाँच सौ के पास आएगी तब वहाँ पे आप अपनी बाइंग कर सकते हो। मार्केट ऐसा नहीं है चांस देगी आपको, फोमो करके कोई फायदा नहीं है मेरे भाई। या तो आप वेट करो कि BTC यहाँ पे जो है टिक जाए, ब्रेकआउट कर दे, कंफर्म कर दे, तब आप अपनी बाइंग कुछ कर सकते हो। आप वहाँ पे ये हुआ कि पंप कर सकते हैं। मैंने कुछ दिन पहले कल की वीडियो में बताया था आपको कि Pepe का, देखो आप कल की वीडियो जाके देख लो, Pepe एकदम पंप कर रहा है इस टाइम, बढ़िया पंप कर रहा है। अब जिन्होंने एंट्री यहाँ पे ले रखी है, यहाँ पे ले रखी है, वो यार अच्छे खासे प्रॉफिट में चल रहे हैं। और ये मैं बहुत बारी बता चुका हूँ आपको कि किस तरीके से हमारे चार्ट्स काम करते हैं। अगर आप ला, लाइव करते हैं हम लोग एवरीडे तो वहाँ पे भी जुड़ सकते हो, ठीक है। ये सारी न्यूज़ थी। फिलहाल मार्केट जो है काफ़ी पॉजिटिव है, बट शाम तक हमें देखना पड़ेगा कि कोई ऐसा कुछ ना हो जाए जिससे ये जो इतना गर्मा गर्मी नज़र आ रही है मार्केट में वो एकदम से ठंडा ना पड़ जाए। तो ये भी देखने वाली बात होगी भाई, ये crypto मार्केट है, हम इसको मतलब तीन या चार साल से मैं देख रहा हूँ और भाई ये बहुत वॉलेटाइल रहती है। इसी तरीके से हमें कभी-कभी ऐसा लगता है कि हमसे छूट रहा है सब कुछ और एकदम से सडनली मार्केट जो है नीचे आ जाती है और जो हमारे जज्बात है ना वो खेलती है हमारे साथ। तो मैं यही बोलूँगा कि जब मार्केट गिरती है तब अपनी बाइंग करना। फिलहाल मैं अभी कोई भी रिकमेंडेशन नहीं दूंगा बाइंग करने की, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हॉट है। इस तरीके से मार्केट का सिनेरियो चल रहा है। बाकी गाइज अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, 500 लाइक्स करना, कमेंट बॉक्स में बताना आपकी क्या राय है कि बाय करना चाहिए नहीं करना चाहिए, सब कुछ बताना, ठीक है। मिलते हैं कल मॉर्निंग में। Good bye guys, take care.